हेलो फ्रेंड्स, सो कैसे हो आप? मैं आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में, एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो ना तो कोई एग्ज़ाम से रिलेटेड है और ना ही वो किसी कोर्स से रिलेटेड है। वो एक ऐसा टॉपिक है जो रिलेटेड है आपकी रियल लाइफ से, आपकी रियल लाइफ से रिलेटेड है। और मैं यहाँ पे आज बात करने वाला हूँ तो टॉपिक जो है मोटिवेशन। सो मोटिवेशन के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। सो, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैं कोई बहुत बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर नहीं हूँ, I am nothing, मैं कुछ भी नहीं हूँ, ये समझ लीजिए। बट मैं एक ट्यूटर हूँ, मैं एक टीचर हूँ जो आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से कुछ जो मुझे आता है वो आपको सिखा के आपकी हेल्प करने की कोशिश कर रहा हूँ। सो, एक ट्यूटर होने के नाते, एक टीचर होने के नाते मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं अगर आपको मोटिवेट कर सकूँ, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत भी अगर मैं मोटिवेट कर सकूँ तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। सो, 10-15 मिनट की वीडियो होगी, आप सिर्फ 10-15 मिनट का टाइम दें और इस वीडियो को यहाँ पे देखें। हो सकता है कि ये वीडियो आपकी लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव ला सके। सो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। सबसे पहले सो स्वामी विवेकानंद जी का नाम आपने सुना होगा, जो स्पेशली स्टूडेंट्स का रोल मॉडल थे। काफ़ी स्टूडेंट्स नहीं, सारे स्टूडेंट्स उनको अपना रोल मॉडल मानते हैं और आप भी मानते होंगे। उनकी ही कही गई कुछ बातों को यहाँ पे हम आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पांच ऐसी बातें यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ जो उनके द्वारा कही गई हैं, और अगर आप उनको अपनी लाइफ में फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप सफल हो सकते हैं और सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। सो, ज़रूरी नहीं है कि ये स्टूडेंट्स के लिए ही है, ये आपकी रियल लाइफ से रिलेटेड है। आपको इस लाइफ में कहीं ना कहीं ऐसी प्रॉब्लम्स यहाँ पे फेस करनी पड़ेंगी, तो अगर आप इनको, इन बातों को यहाँ पे अपनी लाइफ में फॉलो करते हैं किसी भी फेज में, ज़रूरी नहीं है कि आप स्टूडेंट्स हो, किसी भी फेज में आपको अगर इनको फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आप एक सफल इंसान बन सकते हो और आप सफलता को प्राप्त कर सकते हो। सो चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक नंबर वन से। सबसे पहला पॉइंट है जो है यहाँ पे, खुद को कभी कमज़ोर नहीं समझना। सो, खुद को कभी कमज़ोर नहीं समझना, और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है स्पेशली हर किसी, हर किसी ग्रुप एज के इंसान के साथ ये प्रॉब्लम हो सकती है। नॉर्मली ये स्टूडेंट्स के साथ ज़्यादा होती है। जब आप अपना कैरियर बना रहे होते हैं, जब आप, आप सफलता को प्राप्त करने की तैयारी कर रहे होते हैं, बात ये पॉइंट आपके माइंड में आ सकता है, आ सकता है नहीं, आता है डेफिनेटली। हमारे माइंड में भी आता है, आया था, आपके में भी डेफिनेटली आता होगा। सो, बात यह है कि हम खुद को कहीं ना कहीं कमज़ोर समझ लेते हैं।
जब भी हम कोई नया काम स्टार्ट करने की सोचते हैं या कोई हमने मान लो हमें ये बनना है, आपने कोई भी टारगेट आपका फिक्स किया है कि मुझे ये एग्जाम क्रैक करनी है, आप सोचोगे, आप प्लान कर रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं आपके माइंड में ये बात आ जाएगी कि यार नहीं, ये चीज़ तो मेरे लिए नहीं है। आप अगर सोच रहे हैं कि मैं क्या कर सकता हूँ क्या नहीं कर सकता, सो आपने बहुत सारी चीज़ें जो आप कर सकते हो वो तो एक साइड कर दी कि ये मैं नहीं कर सकता। भाई क्यों नहीं कर सकते आप? क्या आप इंसान नहीं हो? क्या आपके पास दिमाग नहीं है? क्या नहीं है आपके पास? सब कुछ आपके पास है, वो सब कुछ आपके पास है जो आपने वो चीजें हटा दी कि ये मैं नहीं कर सकता, उनको आप कर सकते हो। सो खुद को कमजोर कभी नहीं समझना। जो भी आप डिसाइड करो उसको ये सोच के डिसाइड करो कि यस आई कैन डू, मैं कर सकता हूं और मैं करूंगा, मैं जरूर करके दिखाऊंगा। सो पहला पॉइंट यही है और सबसे बड़ा यही प्रॉब्लम आती है कि हम एक माइंडसेट फिक्स कर लेते हैं, हम एक टारगेट फिक्स कर लेते हैं। हमारा टारगेट नहीं कहूंगा इसको, हम हमारा माइंडसेट फिक्स कर लेते हैं और माइंड में कहीं ना कहीं बात उठा लेते हैं कि यार वो मैं नहीं कर सकता। फॉर एग्जाम्पल आईएएस बनना, आपके माइंड में है कि यार मैं आईएएस की तैयारी करूं, बट फिर आपके माइंड में आएगा कि यार नहीं, वो मेरे लिए नहीं है, उसको मैं नहीं कर सकता। उसके लिए फिर हमारा माइंड उसी हिसाब से काम करने लग जाएगा। आप सोचोगे कि यार वो मैं नहीं कर सकता, वो मेरे लिए नहीं है, तो माइंड आपका उसी हिसाब से काम करेगा। माइंड आपका सोचेगा और अलग-अलग तरीके के बहाने यहाँ पे बनाएगा कि यार उसके लिए तो स्टार्टिंग से ही पढ़ना पड़ता है, उसके लिए तो शुरू से पढ़ना पड़ता है और उसके लिए अच्छा बैकग्राउंड होना ज़रूरी है। बहुत सारे बहाने कुछ भी यहाँ पे बनाने लग जाएंगे। वो बड़ी मुश्किल है, उसकी कोचिंग की फीस बहुत बड़ी है, ज़्यादा है, मैं ये नहीं कर सकता। कोई भी एक एग्जाम्पल मैंने लिया है, कोई भी ऐसी हो सकती है आपके लाइफ में ऐसी चीज़ जो आप पहले ही सोच के हटा सकते हो, उसको हटा देते हो कि ये मैं नहीं कर सकता, और बहुत सारे बहाने इसके आपके माइंड में आ जाएंगे। आपका मन उसी हिसाब से काम करेगा और आपको अनगिनत ऐसे बहाने बता देगा, ऐसे बहाने गिना देगा कि आप उसको हटा दोगे, उस टॉपिक को छोड़ दोगे कि ये मेरे लिए नहीं बना हुआ है। सो ये कैसे कर रहे हो आप? आपने आपका माइंड पहले ही ट्रेंड कर लिया कि यार ये मैं नहीं कर सकता। सो, सबसे बड़ी चीज़ यही है कि आप खुद को कभी कमज़ोर मत समझिए और हमेशा ये एटीट्यूड आपके माइंड में होना चाहिए कि यस मैं कर सकता हूँ, आई कैन डू, मैं कर सकता हूँ और मैं करूँगा और मैं करके दिखाऊंगा। ये एटीट्यूड आपके माइंड में है तो आप डेफिनेटली सफलता की और एक कदम पहले ही चल चुके हैं। सेकंड पॉइंट यहाँ पे हम बात करेंगे, हमेशा एक ही टॉपिक को एक टाइम पे करो। एक टॉपिक का मतलब कि पहले कोई गोल फिक्स कीजिए और उस टारगेट को फिक्स कीजिए और उस टारगेट को अचीव कीजिए। एक टाइम पे एक ही काम करो। कहने का मतलब यह है कि एक टाइम पे एक ही टारगेट फिक्स करो, और उसी को अचीव करने में अपनी पूरी मेहनत लगा दो, पूरा जो भी आपका एफर्ट्स है वो लगा दो। सबके साथ होता है, मेरे साथ भी होता था, ठीक है। अब मैं बात लूँ अगर यूट्यूब चैनल की, तो यूट्यूब चैनल पे ही मैं माइंड में सोचता रहता हूँ क्या करूँ क्या करूँ, किस पे वीडियोस बनाऊँ, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, मैं ट्वेल्थ के लिए पढ़ाऊँ, मैं टेंथ के लिए पढ़ाऊँ, मैं कंप्यूटर साइंस से पढ़ाऊँ कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के लिए, कभी सोचता हूँ मैथ रीजनिंग पढ़ाऊँ, बहुत सारी चीज़ें माइंड में आती हैं। और ये मेरे साथ भी एक प्रॉब्लम है, है नहीं कहूँगा थी, अभी काफ़ी मैं इसको इंप्रूव कर चुका हूँ। हम एक टाइम एक काम पे नहीं टिकते हैं, हम एक टारगेट बनाते हैं, उसको फॉलो करेंगे, दस दिन फॉलो करेंगे, पंद्रह दिन फॉलो करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना फॉलो करेंगे, और सडनली आपके माइंड में कोई बात आएगी कि यार ये नहीं मेरे लिए वो बना हुआ है, मैं उसको स्टार्ट करूंगा, यार उसको करूंगा तो मैं ऐसे हो सकता हूं, मैं सफल बन सकता हूं, मैं ये कर सकता हूं, उसमें ज़्यादा आपको ब्राइट फ्यूचर दिख रहा है, तो आप क्या करेंगे, उस टॉपिक को छोड़ देंगे, फिर से आप एक दूसरा टारगेट बनाएंगे और उसको अचीव करने में लग जाएंगे। और क्या होगा, एक महीने बाद आपको वो भी ऐसा ही लगने लग जाएगा कि यार इसको नहीं, मुझे वो करना चाहिए। पॉइंट क्या है? पॉइंट यह है कि एक टारगेट फिक्स कीजिए, बिल्कुल सोच समझ के, डिस्कस करके, सबसे जिससे डिस्कस करना है, आपका जो दिल कहता है, आपका जो मन कहता है, वो सोच के आप एक टारगेट फिक्स कीजिए और उस टारगेट को अचीव करने में अपनी पूरी एफर्ट्स, पूरी मेहनत लगा दीजिए। तब तक आप उस टारगेट को अचीव ना कर सकें तब तक उसको छोड़िएगा नहीं। ओके, सो ये था हमारे पास दूसरा टॉपिक कि हमेशा एक टारगेट फिक्स करो और पहले उस टारगेट को अचीव करो, उसके बाद ही कोई दूसरा टारगेट सेट करो और फिर उस दूसरा टारगेट को अचीव करो। थर्ड पॉइंट है यहाँ पे कि आप जितनी ज्यादा संघर्ष करोगे, जितना हार्ड वर्क करोगे, उतनी ही बड़ी सफलता आपको मिलेगी। आपने लाइफ में देखे होंगे, बहुत सारे सफल लोग देखे होंगे, कोई कितने बड़े पोस्ट पे है, कोई कौन से पोस्ट पे है, कौन कौन से पोस्ट पे है, और कोई बिल्कुल सफल नहीं है। ये कैसे हो रहा है? आपने अलग-अलग लेवल्स देखी होंगी। एक इंसान है जो बहुत बड़ा अमीर है, बहुत पैसे वाला है, ये बहुत अच्छी पोस्ट पे है। एक है जो उससे नीचे पोस्ट पे भी होगा, फिर उससे नीचे पोस्ट पे भी होगा। एक है जो बिल्कुल सफल नहीं है, कुछ भी अपनी लाइफ में नहीं कर रहा है। सो ये कैटेगरीज कैसे बनी हुई है? कहने का मतलब यह है कि जितनी बड़ी सफलता होगी उतना ही ज्यादा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उतनी ही ज्यादा आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा। जितनी बड़ी सफलता आप अचीव करना चाहते हैं उसके लिए उतना ही आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा। अब हार्ड वर्क का मतलब ये नहीं है कि मेहनत करना, फावड़े चलाना खेतों में, ऐसा नहीं है। हार्ड वर्क का मतलब यह है कि hard work in a direction, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, एक ऐसी डायरेक्शन में मेहनत करना जो आपको आपके टारगेट के नजदीक ले जाता है, जो आपको अपना टारगेट को नजदीक लाता है, ऐसी डायरेक्शन में मेहनत कीजिए। हार्ड वर्क नहीं करना है, हार्ड वर्क करना है बट स्मार्ट वर्क भी करना है और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में करना है।
डायरेक्शन क्या होगी? जो आपके अपने गोल की ओर ले जाए, गोल के नज़दीक ले जाए। सो, जितना आप सफल होना चाहते हैं, जितना ज़्यादा आप सफल होना चाहते हैं, ये तो आप सोच लीजिए कि उतनी ही ज़्यादा आपको यहाँ पे मेहनत करनी होगी। हम जितनी मेहनत कर सकते हैं या जितनी मेहनत करते हैं उतना ही हम सफल हो जाते हैं, उतना ही बड़ा गोल हम अचीव कर लेते हैं। हम मेहनत नहीं करते हैं, बस मजे करते हैं, ऐसे करते हैं, तो हम सफल नहीं होते। जितनी मेहनत करोगे उतना आपको मिलेगा। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि हम मेहनत ही नहीं करते हैं और आपको पता है कि बिना मेहनत किए कुछ भी यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। नेक्स्ट पॉइंट है जिस पे हम बात करना चाहते हैं वो है बिलीव इन योरसेल्फ। हमेशा खुद में विश्वास कीजिए, हमेशा खुद में विश्वास कीजिए। कभी भी दुनिया की मत सोचिएगा। दुनिया की सोचेंगे तो आप सच बताऊं कुछ नहीं कर पाएंगे, या कुछ करने की कोशिश भी करेंगे और कुछ स्टार्ट भी करेंगे तो आप दुनिया की बातों को सुन के छोड़ देंगे, क्योंकि कोई नहीं चाहता कि आप सफल बने एक्सेप्ट योर फैमिली। आपके माता पिता, उनके अलावा कोई नहीं चाहता कि आप सफल बने। तो कभी दूसरों की मत सुनिएगा, अपने दिल और दिमाग दोनों की सुनिएगा, ठीक है। सो हमेशा हमेशा खुद में विश्वास करो। एक पॉइंट ये पहले पॉइंट से रिलेट करता है कि ये मैं नहीं कर सकता, ये क्या हो गया, हम हमें खुद अपने में ही विश्वास नहीं है। तो ये ध्यान रखिएगा, जब तक हम खुद में विश्वास नहीं करेंगे हम किसी और पे विश्वास नहीं कर सकते, हम भगवान के भरोसे नहीं बैठ सकते। आपको खुद को खुद में विश्वास लाना होगा, खुद पे विश्वास करना होगा और खुद से ही आपको मेहनत करनी होगी। कोई और आपके लिए मेहनत करना नहीं आएगा, कोई आपके लिए कहीं काम नहीं आएगा, और आप जो करोगे, जो सफलता प्राप्त करोगे वो आपके ही काम आएगी। तो ये तो फिक्स हो गया कि आपको सफल होना है तो आपको ही मेहनत करनी पड़ेगी और आपको खुद में अपने आप में विश्वास करना पड़ेगा। दुनिया की कभी नहीं सुनना। मैं अगर एग्जाम्पल लूं मेरे यूट्यूब चैनल की, तो मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था। उस टाइम पे मैं बिल्कुल बिगनर्स था, ना नेट था ना जियो था, कुछ भी नहीं था, काफ़ी प्रॉब्लम्स आती थी। फिर भी मैंने सोचा कि मुझे ये करना है। अब क्यों करना है उसके पीछे बहुत बड़ी स्टोरी है, बट मैंने सोचा कि मुझे ये करना है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई थी। कॉलेज पास आउट था, उसके बाद बनाया था, एक चैनल मेरा था और उसमें स्टूडेंट्स थे, मतलब मेरे कलीग्स थे, साथ के कई लोग थे, मजाक बनाते थे। मैं वीडियो बना के वीडियो शेयर करता था फेसबुक पे, कमेंट करते थे, उसका मजाक बनाते थे, जो भी मैं बोलता था उसका मजाक बनाते थे। बट मैंने उनको सोच के यूट्यूब पे चैनल पे वीडियो बनाना तो छोड़ा नहीं। यही कारण है कि आज वो यूट्यूब चैनल जिस पे मैं मजाक, जिस पे वो मजाक बनाते थे, उस पे मेरे सौ सब्सक्राइबर भी नहीं थे, आज उस पे दस हज़ार सब्सक्राइबर हैं। And I am doing good.
मैं काफी अच्छा कर रहा हूं उस पर। अगर मैंने लोगों की सोच के उसको छोड़ दिया होता तो आज मैं इस मुकाम पे नहीं होता। बहुत बड़े मुकाम पे नहीं हूं, बट उस चैनल पे दस हजार सब्सक्राइबर्स हैं जिसकी मैं बात कर रहा था। क्या था, मैंने कभी औरों की नहीं सुनी। अगर कोई आपकी मजाक बनाता है तो बनाने दीजिए। आप कोई भी काम करोगे, कोई भी अच्छा काम करोगे, ये तो डेफिनेटली श्योर है कि लोग आपका मजाक बनाएंगे। लोग चाहेंगे कि आप इस काम को ना करें, लोग चाहेंगे कि आप इसको सफल, आप सफल ना हो। तो प्रॉब्लम्स तो आएंगी, लोग तो कहेंगे, बट आपको उनको इग्नोर करना है और आगे बढ़ते हुए जाना है। तो एक टाइम पे जब आप सफल हो जाओगे, वही लोग जो आपको बोलते थे कि इसको मत कीजिए, या फिर आपको डिमोटिवेट करते थे, या फिर आपका मजाक बनाते थे, वही अब चुप हो जाएंगे और कहीं ना कहीं वही आपका साथ आना चाहेंगे या साथ आ जाएंगे। तो कभी भी दूसरों की नहीं सुनना, खुद की सुन के खुद के हिसाब से काम करना है। खुद का ही लक्ष्य, खुद को ही मेहनत करनी है और खुद को ही अचीव करना है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, हमेशा लर्न करते रहना, ऑलवेज कीप लर्निंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बड़ी चीज है, हमेशा सीखते रहना। जरूरी नहीं है कि आपने कोई, आप अगर स्टूडेंट हैं तो आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, आपने कोई एग्जाम क्रैक की, आप कोई पोस्ट आपने ज्वाइन कर ली, आपकी कोई जॉब लग गई, जरूरी नहीं है कि आपकी जॉब लग गई तो आप पढ़ना छोड़ दीजिएगा, आप सीखना छोड़ दीजिएगा, ऐसा जरूरी नहीं है और ऐसा आपको कभी नहीं करना है। आपको हमेशा सीखते रहना है। जरूरी नहीं है कि किताब ही पढ़ के सीखा जा सकता है, बहुत सारी चीजें हैं जो हम सफल बनने के बाद भी हम सीखते रहना चाहते हैं, सॉरी सीखते रहना चाहिए हमें। Always keep learning, always keep learning. मेरी बात लीजिए, मैं अभी एक ठीक ठाक जॉब पे हूँ, मेरे दो तीन यूट्यूब चैनल भी हैं, ठीक ठाक मैं सैलरी भी आ जाती है मेरी, बट मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अभी भी आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं अभी भी लर्न कर रहा हूँ, अभी भी मैं पढ़ता हूँ, मैं आपकी हेल्प कर रहा हूँ, जो भी मेरे को आता है उसको मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, आपको हेल्प कर रहा हूँ। क्यों? मैं कोई पैसा तो नहीं ले रहा आपसे, मैं सिर्फ, मैंने सोचा है कि मेरे को यूट्यूब चैनल पे ये करना है, वो करना है, मेरा फिक्स है, वो मैं कर रहा हूँ। आपको पढ़ाने से पहले, डेली मेरी वीडियो आने से पहले मुझे खुद को पढ़ना पड़ता है। ये श्योर है कि पढ़ाने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर आप एक अच्छा कंटेंट देना चाहते हैं, अच्छा मैसेज देना चाहते, चाहते हैं, तो आपको पहले प्रिपेयर होना पड़ेगा। प्रिपेयर होने का मतलब ये नहीं कि मैं हट्टा मार के आता हूं, बट आपको पढ़ना पड़ेगा। आपको पढ़ाने के लिए पहले मैं पढ़ता हूं, नोट्स बनाओ, प्रिपेयर करो, कंटेंट रेडी करो, क्या पढ़ाना है, क्या बोलना है, कैसे बोलना है, क्या कर रहा हूं मैं डेली लर्न कर रहा हूं, आपको पढ़ा रहा हूं, बट मैं भी धीरे धीरे लर्न कर रहा हूं। मुझे याद है जब मैंने तीन चार साल पहले मैंने यूट्यूब चैनल ओपन किया था, उस टाइम पे मुझे कुछ नहीं आता था, बहुत कुछ नहीं आता था।
बट मैं चलता गया। मुझे पता था मुझे यूट्यूब चैनल पे वीडियो बनानी है तो उसके लिए मुझे पढ़ना पड़ेगा, मुझे लर्न करना पड़ेगा। और आज मैंने मेरे यूट्यूब चैनलों को मिला के एक हज़ार से ज़्यादा वीडियोस बना दिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ रहे हैं, मेरे कंटेंट से उनको हेल्प मिल रही है। सो क्या था, मैंने हमेशा लर्न करते रहा और लर्न करते मैं सीखता गया और सीखता गया, सीखता गया और आपको भी सिखाता गया। सो ऑलवेज कीप लर्निंग, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑलवेज कीप लर्निंग। किसी भी एज में, किसी भी एज में आपको लर्न करना नहीं छोड़ना है। सो, ये बातें थी यहाँ पे, कुछ पॉइंट थे जो मैं आशा करता हूँ कि अगर आप इनको फॉलो करते हैं तो आप डेफिनेटली आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप बहुत बड़े सफल इंसान बन सकते हैं, बट डेफिनेटली आप सफल हो सकते हैं। बस आपको करना क्या है, आपको ये पॉइंट्स जो अभी मैंने बताई है, ये बातें, इनको ध्यान में रखना है और इनको फॉलो करना है। फॉलो करना जरूरी है, ऐसे नहीं बस माइंड में है यस ये करना है वो करना है, करोगे नहीं तो कैसे होगा। आपको इन बातों को ध्यान में रखते हुए टारगेट फिक्स करना है। टारगेट फिक्स करने के बाद टारगेट की तरफ आगे बढ़ना है, हार्ड वर्क करना है। Definitely one day you will get success, आप सफल हो जाओगे। आपने जो टारगेट फिक्स किया है, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, आप उसको अचीव कर लोगे। हो सकता है उसको अचीव करने में टाइम लग जाए, एक साल लग जाए, दो साल लग जाए, तीन साल लग जाए, चार साल लग जाए, but at the end of you will get success, आप सफल हो जाओगे। टारगेट फिक्स करना है। अगर आप स्टूडेंट हैं, जो भी एग्जाम आप क्रैक करना चाहते हैं, पास करना चाहते हैं, जो भी पोस्ट पे आप जाना चाहते हैं, पहले फिक्स करो, डिसाइड करो और फिर लग जाओ उसको अचीव करने में। किसी की मत सुनो, किसी की मत सुनो, बस अपनी खुद की सुनो। फिर देखना कैसे आप एग्जाम को क्रैक नहीं कर सकते, कैसे आप सफल नहीं हो सकते, कैसे आपने जो सोचा है उसको अचीव नहीं कर सकते। मैं फिर से, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं हूँ, बट मैंने जो बोला है मैंने दिल से बोला है, ना कोई रटा ना कुछ भी, कुछ नहीं बोला, मैंने दिल से बोला है। और कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो मैंने मेरी लाइफ में भी फेस किए हैं प्रॉब्लम, और मैंने उनको फॉलो किया है। और कहीं ना कहीं मैं, मैं जो मेरा गोल था, मेरा जो टारगेट था, उसकी ओर बढ़ रहा हूँ, उसको अचीव कर रहा हूँ। सो बस इस वीडियो में इतना डिस्कस करेंगे। सॉरी, आदत लग रही है, डेली की वीडियोस बनती है, टॉपिक सब्जेक्ट डिस्कस करते हैं, तो यही बोलने की आदत लगी हुई है। इस वीडियो में इतना डिस्कस करेंगे, बट इस वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे, इतना ही बोलूँगा। Okay, bye bye, take care.